नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के खास कार्यक्रम ASTROLIVE में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कंचन शर्मा। आज ASTROLIVE में बातें होंगी विवाह के विषय में। आपको बताएंगे कि अगर आपके विवाह में विलंब होने लगा है, आपको लगता है कि विवाह हो ही नहीं पा रहा है, वजह क्या है और उपाय क्या होने चाहिए, हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों किसी योग्य लड़के या लड़की के विवाह में बार बार बाधाएं क्यों आ जाती हैं, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आखिर क्यों किसी इंसान की शादी हो नहीं पाती है, विवाह में विलंब होना या फिर विवाह ना हो पाना क्या ग्रह नक्षत्रों के वजह से ऐसा होता है, कौन से ग्रह कब कैसे विवाह में बाधाएं उत्पन्न करते हैं, ये तमाम जानकारी आज हम हासिल करेंगे। और साथ ही साथ क्या है सुखद विवाह के ज्योतिषीय उपाय, ये भी बताएंगे। अगर आपकी खुद की कोई परेशानी है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, मेल कीजिए हमें, हमारी मेल आईडी फ्लैश हो रही है Samay dot astrolive at the rate Sahara dot in. चलिए हम आपको मिलवाएंगे देश के जाने माने ज्योतिषीय आचार्य आचार्य संजय मिश्रा जी से। आचार्य जी, सबसे पहले आपका स्वागत है।
धन्यवाद, नमस्कार।
आचार्य जी, आज का हमारा विषय बेहद ही खास है और शायद आज बहुत सारे ऐसे युवा हैं, ऐसे कई लड़के लड़कियां हैं जिनकी शादी में काफ़ी विलंब हो रहा है। आपसे जानना चाहेंगे कि आखिर अगर आप बता पाएं, लड़की की शादी में विलंब के कारण और लड़के की शादी में विलंब के ग्रहीय कारण क्या होते हैं, सबसे पहले ये समझाएं आप।
जी। हरि ओम। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरणे त्र्यंबके गौर नारायणी नमस्तुते। जैसा कि कंचन जी ने बहुत अच्छा प्रश्न किया, तो आप लोगों को हम नवरात्रि से एक दिन पहले पूरे नौ ग्रह को कैसे अनुकूल करना है ये सारी विधि बताए थे और आशा है आप वह जो है कर रहे होंगे। अब देखिए, विवाह अगर आपका विलंब हो रहा है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, और विवाह नहीं हुआ है, विवाह में विलंब हो रहा है, तो उसके लिए खास उपाय बताएंगे। लेकिन पहले यह जान लेते हैं कि आज जो है स्कंद माता का स्वरूप का पूजा किया जाता है, स्कंद माता के स्वरूप की पूजा की जाती है, जो कि पांचवा दिन है नवरात्रि का, और कल जो है छठा दिन रहेगा नवरात्रि का, जो कि कात्यायनी देवी के पूजन का विशेष अवसर रहेगा, दिन रहेगा। तो इसी में आपको उपाय करना है। आप यह करेंगे, जैसे कि पांचवें दिन का आज का जो उपाय है वह यह कर सकते हैं कि पांचवा जो भाव होता है हमारा, वह अनुकूल होता है माता कात्यायनी से, माता जो है स्कंद माता से। तो स्कंद माता की आराधना कर सकते हैं आप। विशेष रूप से छठा भाव को नियंत्रित करती है माता कात्यायनी, खष्टम कात्यायनी टीचर। तो छठा भाव जो एक्टिव हो जाता है उससे हमें दिक्कत होती है। अगर जो है सप्तम भाव पे छठे भाव के स्वामी की दृष्टि पड़े या सप्तमेश के साथ जो है छठे, आठवें, बारहवें भाव का स्वामी बैठ जाए तो वह जो है विवाह में विलंब करता है। या सप्तमेश जाके द्वादश छठे में या अष्टम में बैठ जाए तो विलंब होता है। कई बार अच्छे भाव में होने से मान लीजिए कि सप्तमेश जो है सप्तम में ही है और छठे, आठवें या बारहवें भाव के स्वामी के साथ दृष्टि युति हो रहा है तो ऐसी स्थिति में विवाह में विलंब होता है। अब स्कंद माता की पूजा करके आप अपने बच्चों के सेहत, बच्चों की विद्या, शिक्षा आदि को नियंत्रित कर सकते हैं। तो आज के दिन विशेष रूप से माता स्कंद माता को प्रसन्न करें। और स्कंद माता पार्वती का ही स्वरूप कहा गया है, क्योंकि कार्तिकेय का ही नाम है स्कंद, और जो कार्तिकेय की माता है वो स्कंद माता है।
जी।
तो आज का जो दिन है पार्वती माता की पूजा करें। अगर स्कंद माता की मूर्ति मिल जाए कहीं तो वहाँ पूजा करें, चित्र मिल जाए तो चित्र की पूजा करें। उससे आपके बच्चे का भविष्य सुधरेगा, बच्चा संस्कारवान बने और विद्या बुद्धि में आगे बढ़े, आप लोगों का सम्मान करे, बड़ों बुजुर्गों का, माता पिता का। इसके लिए विशेष रूप से स्कंद माता की पूजा करें। उनको जो है कम से कम पांच कन्याओं को, जो जिनकी उम्र हो दो वर्ष से कम न हो और दस वर्ष से ज़्यादा न हो, ऐसे पांच कन्याओं की पूजा करके उनको फल फूल आदि नैवेद्य और स्टेशनरी के सामान दें। वैसे अगर आप नौ कन्या और एक बालक की पूजा करते हैं तो पूरे नवग्रह अनुकूल हो जाएंगे आपके बच्चे के। तो नौ कन्याओं की व्यवस्था अगर हो जाए तो अति उत्तम रहेगा। ऐसा करें।
जी।
विशेष रूप से महा उपाय में हम आज बताएंगे कि अगर आपके विवाह में विलंब हो रहा है, आप जो है पुरुष हैं अथवा स्त्री हैं, तो क्या खास उपाय करेंगे जो कि अचूक होगा। अगर आप वो मन से श्रद्धा विश्वास के साथ उपाय कर लेंगे तो निश्चित रूप से आपका जो वैवाहिक कार्यक्रम है वह जो है संपन्न होगा माता की कृपा से। क्योंकि कल जो है कात्यायनी देवी का दिन रहेगा, छठा दिन रहेगा नवरात्रि का, तो इसमें कात्यायनी देवी विशेष कृपा करती हैं विवाह के लिए। तो आप जो है यह उपाय करेंगे और पूरे नौ दिन के उपाय का फल मिल जाएगा आपको।
जी।
पूरे नौ ग्रह आपके अनुकूल हो सकते हैं इस उपाय से। तो अगर आपके विवाह हो गए हैं तो भी उपाय करने से ये होगा कि आपका जो वैवाहिक जीवन अगर मान लीजिए कि अव्यवस्थित है और उसमें जो है शांति नहीं है, दिक्कतें हैं वैवाहिक जीवन में, कुछ न कुछ वैवाहिक जीवन में दाम्पत्य सुख में खटास है, तो वह भी दूर होगा।
जी।
तो आप जो है अपने उपाय को करके जो वैवाहिक सुख को देने वाले ग्रह हैं, शुक्र हैं, बृहस्पति हैं, मंगल हैं, चंद्रमा हैं, इनको आप अनुकूल कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो ग्रहों को अनुकूल करना जरूरी है। माँ कात्यायनी देवी का दिन है कल, लेकिन उपाय जो आपको बताए जाएंगे उनको आप अपनाएंगे कल की तारीख में तो यकीनन आपको बहुत फायदा होगा। कुछ मेल से इनको हम शामिल कर लेते हैं। आ, हमारे पास जो मेल आई है आकाश जैन की मेल आई है और ये इनके भाई की तरफ से मेल भेजी गई है। आकाश जैन की जो जन्म की तारीख है वो है बाईस एक उन्नीस सौ छियासी।
जी।
समय है ग्यारह पैंतालीस ए एम,
जी।
उदयपुर, राजस्थान।
हम्म, क्या प्रश्न है इनका?
इनका कहना है इनके भाई की कुंडली के लिए ये जानना चाहते हैं कि इनके भाई की शादी पक्की होने में काफ़ी परेशानी हो रही है, रिश्ते आ रहे हैं पर कहीं पर भी, भी बात नहीं बन पाती है, और शादी कब होगी ये बताएं और जीवन साथी कैसा होगा ये भी ज़रूर बताएं।
जी बिल्कुल। देखिए, आपके जो भाई की कुंडली है वह जो है मेष लगन की है और वृषभ राशि की है। अभी जो बृहस्पति देवगुरु बृहस्पति की स्थिति और शनि देव की स्थिति है वह जो है त्रिकोण में है, नवम भाव में है, बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है। तो अभी से आप आज का महा उपाय जरूर करिएगा, क्योंकि आपके भाई की शादी की बात है तो भाई से बोलिएगा आज का महा उपाय जो होगा वो करेंगे। साथ में कुछ और उपाय हम बताते हैं। एक उनको बोलिएगा कि चांदी का छल्ला जो है, चांदी का छल्ला रिंग फिंगर में धारण करेंगे और यह जो है शुक्रवार की रात में धारण करेंगे सूर्यास्त के बाद। और विशेष रूप से ओम ह्रीं कात्यायनी स्वाहा, ओम ह्रीं कात्यायनी स्वाहा, इस खास मंत्र का जाप करेंगे सूर्यास्त के बाद। और नौ कन्याओं को जो है मिष्ठान देंगे, स्टेशनरी के सामान देंगे, कुछ वस्त्र दक्षिणा जैसी आपकी सामर्थ्य हो दे सकते हैं। यह जो है शुक्रवार के ही दिन देना है, या नवरात्रि का शुभ वेला चल रहा है, नवरात्रि की शुभ वेला में किसी भी दिन दे सकते हैं। ऐसा करें, अभी योग बना हुआ है, निश्चित रूप से विवाह जो है हो जाएगा। तो यह जो है अगर अभी आप कर लेंगे उपाय तो आपके आ, अगले साल 2020 के जो है अगस्त से पहले विवाह होने की संभावना बनी हुई है।
जी हाँ, तो शादी को लेकर बात हो रही है, अगर शादी में किसी भी तरह का विलंब हो रहा है तो आखिर विलंब होता क्यों है, ग्रहीय कारण क्या होते हैं, ये तो आप जान पा रहे हैं, लेकिन इसके अलावा एक महा उपाय भी है जिसे आप अपनाएंगे तो यकीनन शीघ्र आपका विवाह होगा और जिनकी शादी हो चुकी है उनका दाम्पत्य जीवन काफ़ी सुखमय हो सकता है, लेकिन उस उपाय को आपको अपनाना होगा। कुछ और मेल्स हैं, इनको भी हम शामिल करेंगे, लेकिन क्यों ना एक सवाल का और जवाब ले लेते हैं। आचार्य जी, जैसे कि भी हम जिक्र कर रहे हैं, जैसे कि अभी आपने आकाश जैन की कुंडली में बताया कि आखिर परेशानी क्या है जिसकी वजह से शादी नहीं हो पा रही है। कई ऐसे परिवार भी हैं जिनके बच्चों की शादी के रिश्ते पक्के हो जाते हैं और फिर टूट जाते हैं, इसके पीछे कौन से कारण होते हैं?
जी। जी बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका कि विवाह के रिश्ते तय होने के बावजूद जो है टूट जाते हैं।
जी।
देखिए, अभी कई बार क्या होता है कि अगर सप्तम भाव ज़्यादा पीड़ा में है, वहाँ पर राहु या केतु या अथवा शनि की स्थिति है, दृष्टि है, तो ये दिक्कतें आ जाती हैं। गोचर में जब भी ये ग्रह जो है आते हैं, उस भाव से संबंध बनाते हैं और साथ में दशा भी जो है वहाँ पर उस भाव से संबंधित सप्तमेश की दशा होती है, तो ये दिक्कतें आ जाती हैं। तो आपको आज का महा उपाय जरूर करना चाहिए। अगर जिनके रिश्ते होते हो के भी अगर टूट रहे हैं तो उनको आज का महा उपाय करना चाहिए, क्योंकि जो माता हैं, जगत जननी हैं, उनका ये शुभ वेला नवरात्रि की वेला चल रही है। और नवरात्रि क्यों कहा गया, नौ दिन क्यों नहीं कहा गया?
जी।
भाई नवरात्रि इसलिए कहा गया कि आप तुरी वेला में, तुरी संध्या में जब माता की आराधना करेंगे रात्रि 11 बजे से 1 बजे के बीच में, तो विशेष रूप से आपका ये महानुष्ठान हो जाता है, क्योंकि इससे बड़ा जो है कोई आ, साधना की वेला ही नहीं होती। उस समय एकदम वातावरण शांत होता है और उस समय जो है देवी देवता जो है आपकी आराधना निश्चित रूप से पूरी करते हैं, उसको जो भी आप अनुष्ठान करते हैं उसको पूरा करते हैं।
जी, अब हम बात करेंगे कृष्ण कुमार मिश्रा की मेल हम तक पहुँची है। इनकी जन्म की तारीख है तेईस एक उन्नीस सौ बानवे,
जी।
समय है छः बजे सुबह के, कानपुर।
जी।
ये जानना चाहते हैं ये साल इनके लिए कैसा रहेगा और ये गेजेटेड ऑफिसर कब तक बन पाएंगे।
वाह, देखिए इनकी जो कुंडली है वह धनु लगन की है और राशि है सिंह। बृहस्पति चंद्रमा एक साथ बैठे हुए हैं, मंगल की दशा चल रही है, जो कि आप अगर प्रयास करेंगे तो आने वाले जो समय में, अभी मंगल में सूर्य की दशा आएगी 2020 में, तो ये जो है आपको निश्चित रूप से 21 तक योग है। आप जुलाई 21 तक पूरा अपनी शक्ति पूरी जो है झोंक दीजिए तैयारी में। और इस नवरात्रि में विशेष रूप से आप क्या करिए कि एक जो है माणिक्य धारण करना है और एक जो है आपको सुनहला धारण करना है, अथवा अगर आप रत्न नहीं धारण कर सकते तो एक जो है सोने अथवा पीतल का छल्ला इसमें धारण करें तर्जनी उंगली में जो इंडेक्स फिंगर होता है, और एक रिंग फिंगर में तांबे का छल्ला धारण करें। यह जो है आप जो बृहस्पति के लिए है पीतल या सोने का, ये बृहस्पतिवार को, और जो आपको हम बता रहे हैं कि सूर्य का और मंगल का होता है ये तांबे का, ये मंगलवार को आप धारण करेंगे तो विशेष रूप से आपके लिए लाभदायी रहेगा। और नौ कन्याओं का पूजन करके और उनको वस्त्र दान करें, लाल वस्त्र हो तो अति उत्तम रहेगा, और काले नीले रंग के कपड़े अभी बंद कर दें, अपर कट में पहनना तो लाभदायी रहेगा।
बिल्कुल, और भी कुछ मेल्स आई हुई हैं, उनको हम शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आज के विषय को फिर से आ, सवाल लेते हैं। इस पर सवाल मेरा ये रहेगा आपसे कि शादी को लेकर के आ, कई बार ऐसा होता है, क्या दिशाओं का भी फर्क पड़ता है कि लड़कियां जो हैं वो खास दिशा में विश्राम क्या करें या लड़कों के लिए खास दिशा का होना बहुत ज़रूरी है? क्या दिशाओं का भी इफेक्ट पड़ता है, वास्तु का इफेक्ट है?
जी बिल्कुल, देखिए दिशाएं, जैसे कि सप्तम भाव में हमारी जो दिशाएं, जो राशियां बैठती हैं और उस राशि का स्वामी जिस भाव में बैठा है, अगर वहां पर पीड़ा है और आपके कुंडली में अगर बुध नीच का है या बुध जो है पीड़ित है और सप्तमेश पीड़ित है, तो ऐसी स्थिति में वास्तु दोष के वजह से भी दिक्कतें आती हैं। तो क्या करेंगे आप, वास्तु दोष को कैसे आप सुधारेंगे? सबसे पहले आपके घर का जो ईशान कोण होगा उसको स्वच्छ रखेंगे। ईशान कोण में हमेशा स्वच्छता रखें और भारी चीजें न रखें ईशान कोण में। और अपने घर के बाहर और अंदर दोनों तरफ जो है स्वस्तिक के निशान बना के रखें। जो मेन दरवाजा होता है उसके ऊपर स्वस्तिक बना लें हल्दी से, रोली से, और ठीक उसके पीछे अंदर की तरफ भी स्वस्तिक बना दें। एकदम जो है दोनों तरफ होना चाहिए ठीक सीध में स्वस्तिक, इससे जो है वास्तु दोष दूर होता है। ईशान कोण में पीले रंग के प्रकाश देने वाले बल्ब लगाने चाहिए, ऐसा जो है करेंगे। और ईशान कोण में एक गंगा जल से भरा हुआ पीतल या तांबे का पात्र में जल रखें हमेशा, ये लाभदायी रहेगा।
जी हाँ, एक और मेल हम तक पहुंची है और इनका जो नाम है इन्होंने मेंशन नहीं किया है, लेकिन अपनी डेट ऑफ बर्थ, समय और स्थान बताया है और सवाल पूछा है।
जी। जी।
इनकी डेट ऑफ बर्थ है चार सात उन्नीस सौ निन्यानवे,
जी।
समय है तीन पंद्रह ए एम
जी।
और इनका जो जन्म का स्थान है वो है स्वर कुंडला, गुजरात।
जी, क्या पूछ रहे हैं?
दो सवाल हैं कि इनकी शिक्षा कैसी रहेगी और आगे नौकरी को लेकर भी कुछ बता पाएं, व्यापार करेंगे या नौकरी करेंगे, और नौकरी करते हैं तो किस क्षेत्र में?
जी जी जी, देखिए आपका तुला लगन है और राशि कुंभ है। शिक्षा की बात कर रहे हैं और करियर की बात कर रहे हैं आप, तो जब जन्म के समय में आपको दशा मिली वह थी गुरु शनि, गुरु में शनि की मिली, पूर्वाभद्र पूर्वाभाद्रपद नक्षत्र था। यह जो है स्थिति बनी हुई है। अभी शनि में केतु की दशा चल रही है, स्थितियां जो है बहुत अनुकूल नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक है। आप शिक्षा कानून से संबंधित या जो है जो शिक्षा देने वाली शिक्षा होती है टीचिंग वगैरह के क्षेत्र में, या कानून की पढ़ाई करें तो वो आपके लिए लाभदायी रहेगा। अथवा आप मीडिया के क्षेत्र में भी आप जो है पढ़ाई कर सकते हैं, मीडिया के क्षेत्र की पढ़ाई। विशेष रूप से आपको अगर आगे बढ़ना है तो ये दशा बहुत ही गोल्डन दशा आ रही है 24 दिसंबर 2019 से। इसमें आप जो है अपनी कोशिश कर लीजिए, मेहनत कर लीजिए, उससे आप लाभान्वित होंगे। अपना काम भी कर सकते हैं। जहां तक मुझे लग रहा है कि जैसे अपना काम करना हो तो मीडिया से संबंधित अपना काम कर सकते हैं, अथवा आप जो है लेडीज से संबंधित जो चीज़ें होती हैं उनका काम कर सकते हैं, यह अपना काम कर सकते हैं। तो अभी जो आने वाली दशा है दिसंबर 19 से अनुकूल है, आप प्रयास करें। एक आप चांदी का छल्ला इंडेक्स फिंगर में शुक्रवार को रात्रि में धारण करें, यह आपके लिए लाभदायी रहेगा। लाल रंग के कपड़े ना पहने तो अच्छा रहेगा।
बिल्कुल। और तो चलिए आज के विषय पर एक बार फिर से आएंगे, लेकिन कल आपको बता दें आज स्कंद माता का दिन है और आज देवी के पांचवें स्वरूप की पूजा की जा रही है। कल छठा दिन होगा, नवदुर्गा के छठे स्वरूप यानी कि माँ कात्यायनी देवी का दिन है और कहा जाता है कि देवी को अगर आप प्रसन्न करते हैं तो यकीनन शीघ्र विवाह होता है। और महा उपाय आपको आगे बताएंगे आचार्य जी, लेकिन उससे पहले मेरा आपसे सवाल है, कई बार हमने ऐसा भी देखा है कि कई लड़कियों की शादी हो जाती है और लड़का एनआरआई होता है और शादी के बाद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, लड़का वापस भी चला जाए और लड़की के फॉरेन में जाने की, विदेश में जाने की परेशानियां खड़ी हो जाती हैं।
जी।
कैसे समझा जाए कि शादी जिससे हो रही है, चाहे वो लड़का विदेश में रह रहा है या स्वदेश में ही रह रहा है, जीवन अच्छा निकलेगा या नहीं निकल पाएगा, किस तरीके से समझी जाती हैं चीज़ें?
जी। बिल्कुल, बहुत अच्छा यह प्रश्न है। देखिए, जब भी हमारा सप्तमेश जो है पीड़ित होता है और द्वादशेश से संबंध बनाता है तो ऐसी स्थिति बन जाती है कि आपकी जो है शादी जो है एनआरआई से होती है और वो जो है जाने की दिक्कतें आ जाती हैं। तो इसमें भी आप जो है माता को प्रसन्न कर सकते हैं और माता की आराधना करें। अभी बची हुई नवरात्रियों में आप नौ कन्याओं और एक बालक जो भैरव का स्वरूप होता है, जिनकी उम्र जो है दो वर्ष से कम न हो और दस वर्ष से अधिक न हो, इनकी पूजा करें। और विशेष रूप से ऐसी नौ सौभाग्यवती स्त्रियों को कुछ श्रृंगार के सामान, वस्त्र आदि आप दान करें तो इससे आपकी जो वैवाहिक दिक्कतें हैं विदेश जाने की, बाहर जाने की, वो सॉल्व हो सकती हैं नवरात्रि में माता को प्रसन्न करके। और विशेष रूप से आज का महा उपाय जरूर करिएगा, ऐसे लोग उनको भी ये महा उपाय लाभान्वित करेगा। और आपको चाहिए कि पीले रंग का धागा जो है किसी सौभाग्यवती स्त्री से इस नवरात्रि के वेला में अपनी बाईं हाथ में जरूर बंधवा लीजिएगा।
बिल्कुल। और चलिए अब बारी आ ही गई है महा उपाय की। विवाह में विलंब हो रहा है, विवाह होने से पहले आपको लगता है कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो ही रही हैं आपकी लाइफ में, तो ऐसे में एक ज्योतिषीय महा उपाय अपनाइए, यकीनन आप, आपकी जो जिंदगी है काफ़ी अच्छी हो जाएगी। जी
जी देखिए, आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, विलंब हो रहा है विवाह होने में, तो विशेष महा उपाय क्या करना है आपको कल, वह जो है आप नोट कीजिए। आप अपनी उम्र के बराबर, चाहे आप लड़के हों या लड़की हों, जो भी पुरुष स्त्री दोनों कर सकते हैं, उम्र के बराबर लौंग लेंगे। साबुत लौंग होना चाहिए जिसमें डंडी भी न टूटी हो और फूल भी उसका लौंग का न टूटा हो। जो स्त्रियां होंगी वह जो है लाल रंग के धागे में उसको पिरो लेंगी, बांध लेंगी। जितनी उम्र है, मान लीजिए आपकी 27 साल उम्र है तो 27 लौंग ले लीजिए साबुत, उसको लाल धागे में गांठ दे दे के माला बना लीजिए और यह जो है माता भगवती दुर्गा को पहना दीजिएगा। साथ में अपनी मनपसंद के फल आप वह भी माता को समर्पित करके प्रसाद बांट दीजिएगा। जो पुरुष हैं वह भी अपनी उम्र के बराबर ही लौंग लेंगे, 25 वर्ष, 27 वर्ष, 30 वर्ष, जो भी उम्र है आपकी, और उसको सफेद धागे में गांठ दे के माला बनाएंगे, माता के चरणों में चढ़ा देंगे। और साथ में आप भी अपने मन पसंद के जो फल हों, मान लीजिए आपको केला पसंद है या अनार पसंद है, इस तरह के फल जो है उतनी संख्या में, उम्र के बराबर संख्या में वह जो है माता को समर्पित करके और प्रसाद बांट देंगे। तो ऐसा करें और साथ में माता की प्रार्थना करें। जो भी आप श्री दुर्गा सप्तशती आदि का पाठ कर रहे हो नियमित रूप से उसको करते रहें। इसके अलावा दुर्गा जी का विशेष मंत्र आप जाप करेंगे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे अथवा ओम ह्रीं कात्यायनी स्वाहा, जो भी, या ओम दू दुर्गाय नमः। बहुत मंत्र हैं, बहुत सारे मंत्र हैं माता के, किसी भी मंत्र का श्रद्धापूर्वक आप जाप करिएगा, लाभ होगा।
बिल्कुल, तो बहुत ही सरल सा उपाय है यकीनन, लेकिन बहुत ही ताकतवर है। अगर इसको आप अपनाते हैं तो यकीनन आपको बहुत फ़ायदा होगा, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे और शादी के बाद का भी जो दाम्पत्य जीवन है वो काफ़ी सुखमय हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी खुद की कोई समस्या है, हम चाहते हैं आप हमसे ज़रूर जुड़ें, आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी फ्लैश हो रही है बीच बीच में, Samay dot astrolive at the rate Sahara dot in. लेकिन चलिए, आज का जो विषय है बेहद ही खास है। आचार्य जी, मेरा आपसे सवाल है, सवाल ये है, क्या कुंडली में सप्तम भाव ही सबसे ज़्यादा निर्भर करता है ये देखने के लिए कि दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा?
जी।
और कई बार तो ऐसा होता है कई लड़कियों की या कई लड़कों की शादी ही नहीं हो पाती है, ये कैसे समझा जाए?
जी। बिल्कुल, बहुत सही आपने कहा। देखिए, जब भी हमारा सप्तम भाव और शुक्र जो कि वैवाहिक सुख देता है, दाम्पत्य सुख देता है, अगर दोनों भाव पीड़ित हैं, भाव और ग्रह भी, भाव भावेश और कारक तीनों अगर पीड़ित हैं, मान लीजिए कि अगर जो है सिंह लगन की कुंडली है तो वहां सप्तमेश शनि हुआ, अगर जो है सप्तम भाव में राहु बैठ गया, मंगल बैठ गया, हाँ, अथवा जो है शनि के साथ राहु मंगल की युति हो गई, और जो शुक्र है वह कारक है, वह जो है वह भी जो है पीड़ित हो गया, और सप्तम भाव है उसमें भी कोई नीच का ग्रह या पीड़ित ग्रह बैठ गया, तीनों अगर पीड़ित हो गए तो ऐसी स्थिति में विवाह होती ही नहीं और वैराग्य की स्थिति बन जाती है। कई बार चंद्रमा के पीड़ित होने से भी वैवाहिक जीवन पूरा नहीं मिलता, उनको जो है वैराग्य हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए चंद्रमा जो है शनि से राहु से पीड़ित हो जाए तो ऐसे लोगों का भी विवाह कई बार नहीं होता।
बिल्कुल, तो ये वो ग्रह हैं जिनके अगर किसी खास ग्रह के साथ युति बन जाए तो यकीनन शादी में वाकई बहुत विलंब हो जाता है और कई बार शादी नहीं भी हो पाती। लेकिन आप डरिए मत, जो उपाय बताया गया वो वहाँ पर भी फायदेमंद साबित होगा। आ, तभी कहा जाता है कि ज्योतिष शास्त्रियों की माने तो ज्योतिष विज्ञान का लाभ लेना है तो वैज्ञानिक सोच की आवश्यकता होती है, साथ ही सफलता के लिए जगना पड़ता है, कर्म में लगना पड़ता है। ASTROLIVE में बस इतना ही। आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।
जी धन्यवाद धन्यवाद।
फिर हाजिर होंगे कल एक नए विषय के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।